सो दोस्तो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वलाओं कि आप लोग अपने email id को हमेशा के लिए delete कैसे कर सकते हैं ठीक है क्योंकि मैं देख रहाँ कि काफी सारे ऐसे लोगों होते ही जो की काफी email id को create कर लेते हैं उसकी बाद उनको phone अच्छी तरिका से चलता नहीं है तो सोचता है कि मैं इसमें से 3-4 email को delete कर दूँगा ठीक है तो आप लोग actual में पर्ममेंटली क्लिए email id को delete कैसे कर सकते हैं ठीक है इस वीडियो के सहता से आप लोगों को समने complete जनकारी देने वालाओं ठीक है screen recording को on करने के बाद आप लोगों को mobile में Gmail application को open करने ठीक है Gmail application को जैसी open करती है तो आपकी समने कुछ इस तरिका की interface खुल करके आ जाएगा ठीक है उसकी बाद आप लोगों को यहाँ पर Gmail की logo पर click कर देने ठीक है तो आप लोगों को Google account पर click कर देने ठीक है pen लोगों के लुओं पर click करने के बाद आपकी समने कुछ इस तरिका की interface खुल करके आ जाएगा उसके बाद आप लोगों के यहाँ पर click करने के बाद आपकी entendu कुछ इस त्रिका की interface कर के आ जाएगा उसके बाद आप लोगों को Google पर क्लिक करने है, Google पर क्लिक करने के बाद आपके समने कुछ इस तरीका से आप लोगों को मुबाईल में जितने भी इमेल रहता है, उसके बाद आप लोग जो भी email को delete करना चाहते ही उस email को select कर लेना है तो मैं फिलाल second वाले email को select कर लेता हूँ उसके बाद आप लोगों को करना क्या है कि आप लोगों को यहाँ पर click करना है उसके बाद आप लोगों को remove account पर click कर देना ट्के, remove account पस जैसे आप लोग click करेंगे, तो उसके बाद आपकी समर्ण कुछ इस तरीका के interface खुल करके आ जाएगा, उसके बाद आप लोगों को remove account पस जैसे आप लोग click करेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरा email delete हो जुग है, ट्के, तो आप लोग भी चाते हैं कुछ इ email id को delete करना, तो कुछ इस तरीका से आप लोग email id को delete कर सकते हैं, ट्के, तो आई वाप आज की इस वीडियो से आप लोगों को अच्छी तरीका से पता चले गया होगा, कि actual में किसी भी email id को कैसी delete कर सकते हैं, ट्के, तो इस वीडियो को एक like ने कर दिजिए, और चैनल को subscribe निक है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए मिलते हैं किसी नक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए जैंद बंदे मात्र